हेलो नमस्कार स्टूडेंट, मैं abhishek bhargava, bhargava classes के इस youtube channel में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है चर्चित व्यक्ति निधन 2021। तो देखिए यहाँ से जो है वो क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं निधन से। तो जितने भी 2021 के अंदर में निधन हुए हैं, जो चर्चित व्यक्ति हैं, जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो वो वाले सारे क्वेश्चन आज हम करने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा और इसका पीडीएफ आप लोगों को bhargava classes के टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने के बाद में वहां से डाउनलोड आप कर सकते हैं। देखिए bhargava class के टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया रहता है, तो जाकर वहां से आप bhargava classes का टेलीग्राम ग्रुप जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं और वहां पर आपको ये पीडीएफ देखने के लिए मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक बात और कहना चाहूंगा कि जितने लोगों ने अभी तक bhargava classes के इस youtube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो वे जल्द से जल्द bhargava classes के इस youtube channel को सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है इसके अंदर में। तो देखिए पहला क्वेश्चन जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और अभी आप लोगों ने कल ही ये न्यूज सुना होगा। तो पहला क्वेश्चन है कि बिग बॉस 13 विनर जिनका हाल ही में निधन हो गया, तो आप ये फोटो देखकर आप इनको पहचान सकते हैं। इनका नाम है shidharthukla। ठीक है, बहुत ही फेमस ये जो एक्टर थे, तो इनका हाल ही में निधन हो गया है। ठीक, तो इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी भी याद रखिएगा। इनका जन्म जो है वो 12 दिसंबर 1980 को हुआ था और 2 सितंबर मतलब कि कल 2021 को इनका निधन हुआ। ठीक है, तो एक भारतीय अभिनेता थे, होस्ट और मॉडल थे, जो कि हिंदी टेलीविजन और फिल्मों में दिखाई दिए थे। यदि आप लोगों को मालूम हो तो ये रियलिटी शो बिग बॉस 13 के विनर और फियर फैक्टर खतरों के खिलाड़ी 7 के विजेता के रूप में उभरे थे। तो इनको आपको ध्यान में रखना है, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। दूसरा क्वेश्चन है कि हाल ही में कल्याण सिंह का निधन हुआ, वे किस राज्य के मुख्यमंत्री रह चुके हैं? तो आपको बताना है कल्याण सिंह जो है वो किस राज्य के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के जो है ये दो बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं। ठीक है, कल्याण सिंह का जन्म जो है वो 5 जनवरी 1932 को हुआ था और 21 अगस्त 2021 को इनका निधन हुआ। तो भारतीय राजनीतिज्ञ थे और राजस्थान और हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल भी रह चुके हैं ये। इससे पहले वो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रहे, वो दो बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये भी। तीसरा क्वेश्चन जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, स्पोर्ट्स वाले सेक्शन में इनसे क्वेश्चन जो है वो पूछा ही जा सकता है, तो आप लोगों को ये ध्यान रखना है। तो फ्लाइंग सिख नाम से प्रसिद्ध थे जिनका हाल ही में निधन हुआ। तो ये इनके बारे में तो आप सभी को जानते होंगे। इनका नाम है मिल्खा सिंह। मिल्खा सिंह आप सभी जानते होंगे, पिक्चर भी देखी होगी आपने मिल्खा सिंह की। तो भारत के मशहूर धावक मिल्खा सिंह, जिनको हम फ्लाइंग सिख के नाम से जानते थे, इनका निधन हो गया। जन्म हुआ था 20 नवंबर 1929 को और निधन हुआ 18 जून 2021 को। उन्नीस सौ उनसठ में इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। तो ये भी आपको याद रखना है इनके बारे में, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। चौथा प्रश्न है कि फिल्म अभिनेता दिलीप कुमार, जिनका हाल ही में निधन हो गया, उनका असली नाम क्या था? तो उनका जो असली नाम था वो था यूसुफ खान। क्या नाम था उनका? यूसुफ खान। तो ये भी आपको याद रखना, एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। देखिए जन्म और यहाँ पर देख लीजिएगा, उनका नाम जो था बचपन का वो था मोहम्मद यूसुफ खान। हिंदी फिल्मों के एक प्रसिद्ध और लोकप्रिय अभिनेता थे, जो कि भारतीय संसद के उच्च सदन राज्यसभा के सदस्य भी रह चुके हैं। तो ये पॉइंट जो है यहाँ पर याद रखिएगा, ये पूछा जा सकता है किसी भी एग्जाम में। दिलीप कुमार को भारत तथा दुनिया के सर्वश्रेष्ठ अभिनेताओं में गिना जाता था। फिल्म फेयर पुरस्कार इनको आठ बार मिला हुआ है। दादा साहब फाल्के पुरस्कार इनको उन्नीस सौ पंचानवे में मिला था। पद्म भूषण इनको उन्नीस सौ इक्यानवे में मिला था और पद्म विभूषण इनको दो हज़ार पंद्रह में मिला था। तो यहाँ से भी जो है वो क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो ये पॉइंट जो है यहाँ पर याद रखिएगा। जब भी ये पीडीएफ डाउनलोड करें तो ये सारे पॉइंट जो यहाँ पर बताए जा रहे हैं वो याद रखिएगा, ठीक है। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि रोहित सरदाना, जिनका हाल ही में निधन हुआ था, तो ये कौन से क्षेत्र से संबंधित थे? तो आप सभी जानते हैं कि आज तक के एंकर थे, तो यहाँ पर जो आएगा सही आंसर वो आएगा पत्रकार, ठीक है। कौन थे ये? पत्रकार रोहित सरदाना। देखिए रोहित सरदाना क्या थे? एक भारतीय समाचार एंकर थे, आज तक न्यूज चैनल के एंकर थे और 2018 के गणेश शंकर विद्यार्थी पुरस्कार के प्राप्तकर्ता थे। तो ये क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है, इसके बारे में भी पूछा जा सकता है। 2018 के गणेश शंकर विद्यार्थी पुरस्कार से नवाजे गए थे, तो याद रखिएगा रोहित सरदाना। छठवां प्रश्न है कि दानिश सिद्दीकी, ये बहुत ज्यादा न्यूज में चला था तो आपको याद होगा, दानिश सिद्दीकी जिनका हाल ही में निधन हुआ, उनका कार्य क्षेत्र क्या था? तो इनका कार्य क्षेत्र फोटो पत्रकार, जिनको अफगानिस्तान में मार दिया गया था, तो इनका याद रखिएगा दानिश सिद्दीकी का, इनका कार्य क्षेत्र था फोटो पत्रकार। 2018 में राइटर्स के फोटोग्राफी स्टाफ के हिस्से के तहत रोहिंग्या शरणार्थी संकट पर रिपोर्टिंग हेतु पुलित्जर पुरस्कार प्राप्त किया था। तो ये भी इंपॉर्टेंट है। अफगानिस्तान में आतंकवादियों ने इनकी हत्या कर दी थी, तो पुलित्जर पुरस्कार से ये सम्मानित थे, तो इसलिए इनका नाम याद रखिएगा दानिश सिद्दीकी। सातवां प्रश्न है कि उन्नीस सौ तिरासी में विश्व कप में भारतीय क्रिकेट टीम के सदस्य थे जिनका हाल ही में निधन हो गया। तो देखिए जिनका हाल ही में निधन हुआ, यहाँ पर आप ये फोटो में देख सकते हैं, इनका नाम है यशपाल शर्मा। क्या नाम है इनका? यशपाल शर्मा, जो कि उन्नीस सौ तिरासी विश्व कप जो भारतीय क्रिकेट टीम ने जीता था उसके ये हिस्सेदार थे, ठीक है। तो याद रखिएगा उन्नीस सौ तिरासी में विश्व कप में भारतीय क्रिकेट टीम के सदस्य थे। ये भी एग्जाम स्पोर्ट्स के सेक्शन में पूछा जा सकता है, ठीक है। इसके बाद आता है आठवां क्वेश्चन, पंडित शुभंकर बनर्जी जिनका हाल ही में निधन हो गया, वे कौन थे? तो वे थे तबला वादक। यहाँ पर आप इनकी फोटो भी देख सकते हैं। तबला वादक थे कौन? पंडित शुभंकर बनर्जी, जिनका हाल ही में निधन हुआ। नौवां प्रश्न है केशव दत्त, जिनका हाल ही में निधन हुआ, वो किस क्षेत्र से संबंधित है? यहाँ पर आप इनकी फोटो देख सकते हैं, ये थे हॉकी, हॉकी खेल से संबंधित थे केशव दत्त, जिनका हाल ही में निधन हुआ। और ये थोड़ा सा इनके बारे में जानिएगा ताकि आप लोगों को एक चीज याद रखें, एक भारतीय फील्ड हॉकी खिलाड़ी थे, वह 1948 और उन्नीस सौ बावन के ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाली टीम के हिस्सा थे, इसलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। और 2019 में मोहन बागान रत्न से सम्मानित पाने वाले पहले गैर फुटबॉलर बने थे। देखिए ये जो मोहन बगान रत्न जो होता है ये फुटबॉलर को मिलता है, लेकिन यहाँ पर जो है इनको दिया गया था, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है कि 2019 में मोहन बगान रत्न से सम्मानित पाने वाले पहले गैर फुटबॉलर जो है वो ये बने थे केशव चंद्र दत्त। तो इनका नाम भी आपको याद रखना है, हॉकी के खिलाड़ी थे। दसवां प्रश्न है कि नंदू नाटेकर जिनका हाल ही में निधन हुआ वो किस क्षेत्र से या किस खेल से संबंधित है? तो ये बैडमिंटन से संबंधित है। कौन से खेल से संबंधित है? बैडमिंटन से। कार्य क्षेत्र इनका था बैडमिंटन। उपलब्धि थी इनकी 1956 में अंतर्राष्ट्रीय खिताब जीतने वाले पहले भारतीय थे। अंतर्राष्ट्रीय खिताब जीतने वाले 1956 में पहले बैडमिंटन खिलाड़ी थे ये, तो इनका नाम याद रखना है आपको। ग्यारहवां प्रश्न है कि एम नरसिम्हन जिनका हाल ही में निधन हुआ वो किस क्षेत्र से संबंधित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आईएमपी टिक कर लीजिएगा, ऐसे कोई एग्जाम में पूछे जाते हैं ऐसे क्वेश्चन, ठीक है। ये थे आरबीआई के पूर्व गवर्नर। कौन थे ये? आरबीआई के पूर्व गवर्नर, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। कार्य क्षेत्र है इनका आरबीआई के पूर्व गवर्नर। उपलब्धि थी आरबीआई के तेरहवें गवर्नर और पद्म विभूषण पुरस्कार 2000 से सम्मानित थे ये, तो याद रखिएगा। बारहवां प्रश्न, ये भी एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चंद्रो तोमर जिनका हाल ही में निधन हुआ वह किस क्षेत्र से संबंधित है? तो जो ये दादी जी हैं इनकी पिक्चर भी आई थी, आप लोगों को याद हो तो, ये शूटर है। कौन है? शूटर। कार्य क्षेत्र था शूटर, उपलब्धि थी शूटर दादी के नाम से प्रसिद्ध थी और फिल्म सांड की आंख में आपने इनको देखा भी होगा, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है तेरहवां, राजीव कपूर जिनका हाल ही में निधन हुआ किस क्षेत्र से संबंधित है? आपने राम तेरी गंगा मैली फिल्म देखा होगा, उसमें ये इन्होंने अभिनय किया था, इनका नाम है राजीव कपूर। तो ये कौन है? अभिनेता, ठीक है, तो याद रखिएगा। कार्य क्षेत्र था बॉलीवुड अभिनेता और सुपरहिट मूवी थी इनकी राम तेरी गंगा मैली, उससे आपको याद रखना है राजीव कपूर। चौदह प्रश्न है, विष्णु नारायण नंबूतरी जिनका हाल ही में निधन हुआ किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो ये थे मलयालम कवि और इनके बारे में क्वेश्चन एग्जाम में पूछा भी जा चुका है, तो आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। नंबूतरी के बारे में ये कार्य क्षेत्र था इनका मलयालम कवि और सम्मानित है ये पद्मश्री से 2014 के, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये भी। पंद्रह क्वेश्चन है कि जॉन मगुफुली जिनका निधन हो गया वे कहाँ के राष्ट्रपति थे? ये जो जॉन मगुफुली है इनका निधन हुआ, ये कहाँ के राष्ट्रपति थे आपको बताना है। तो ये थे तंजानिया के राष्ट्रपति। ये एक चीज के नाम से फेमस थे, वो मैं आपको बता रहा हूं, इसलिए ये क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट हो जाता है। तंजानिया के राष्ट्रपति थे और इनकी उपलब्धि है, इनको बुलडोजर के उपनाम से जाना जाता है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनकर निकलता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सोलहवां प्रश्न है कि पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति जिनका हाल ही में निधन हुआ, तो इनका नाम आपको बताना है कि ये कौन है, ठीक है। तो इनका नाम है ममनून हुसैन। ममनून हुसैन जो कि पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति थे जिनका निधन हो गया, तो आपको नाम याद रखना है इनका, ये भी एग्जाम में कभी-कभी पूछा जा सकता है। तो ये 2013 से 2018 तक पाकिस्तान के राष्ट्रपति रहे और इनकी पार्टी का नाम था पीएमएलएन के वरिष्ठ नेता थे ये, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। लगभग जितने भी इंपॉर्टेंट निधन जो थे वो मैंने आप लोगों को करा दिए हैं। ऐसे तो बहुत सारे निधन हैं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट थे आपके एग्जाम में पूछे जा सकते थे वो हमने कर लिए हैं। ठीक, सत्रहवां क्वेश्चन है कि लक्ष्मण पई जिनका हाल ही में निधन हुआ किस क्षेत्र से संबंधित है? इसका आंसर जो है वो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर बताइएगा। ठीक है, तो कमेंट जरूर करिएगा। अगर नहीं मिलता हो तो आप खोज कर भी कमेंट कर सकते हैं इसका आंसर। और पीडीएफ, फिर से मैं आपको बता दूं कि पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आपको bhargava class के टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना पड़ेगा। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया होता है टेलीग्राम ग्रुप का, उसको ज्वाइन करिए। वहां पर जाकर आपको ये पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए मिल जाएगा, तो वहां से आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा। कमेंट सेक्शन में आपको इसका आंसर कमेंट करना है इस क्वेश्चन का, और कमेंट सेक्शन में आपको सुझाव भी देना है कि आपको किस टाइप के और वीडियोस चाहिए जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो, तो वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर जरूर बताइएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर करिएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही था। जय हिंद, जय भारत।